तो सबसे पहले हम बात करेंगे हमारे बाज़ार के बारे में, यानी कि निफ्टी फिफ्टी के बारे में। अगर आप इंडेक्स लेवल की परफॉर्मेंस को देखोगे तो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दे रहे हैं और 22,500 के लेवल को भी हमें ब्रेक करते हुए देखने को मिला। और बाकी अगर आप इसके एक एक साल की परफॉर्मेंस को देखोगे तो इंडेक्स लेवल पे आप देख सकते हो आपको थर्टी थर्टी परसेंट तक आपको रिटर्न बनते हुए देखने को मिला। बहुत ही कमाल की परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है इंडेक्स लेवल पे और बाजार आपको एकदम फ्रेश ऑल टाइम हाई देखने को मिल जाएगा। तो इस हफ्ते हमारे बाजार भी यानी कि इंडेक्स भी आपके फोकस में रहना चाहिए, क्योंकि आपको पता है लगातार तीन दिन बाजार क्लोज रहने के बाद कल के दिन बाजार ओपन होने जा रहा है। तो क्या ये मोमेंटम, क्या ये तेजी इस हफ्ते भी बना रहेगा या फिर इतनी तेजी के बाद इंडेक्स लेवल पे हमें इस हफ्ते थोड़ा बहुत करेक्शन देखने को मिलेगा। तो इसके लिए आप चाहो तो निफ्टी फिफ्टी को भी आप अपना फोकस बना के रख सकते हो। अब चलते हैं हम कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के पास जिनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आया, जिसके चलते ये भी स्टॉक आपको कल, कल के दिन फोकस में रहना चाहिए। उसमें से पहला स्टॉक की बात करें तो वरुण बेवरेज लिमिटेड यानी कि vbl share के बारे में। तो vbl share की अगर हम थर्सडे के दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो हमें एक हाफ परसेंट गिरावट जरूर देखने को मिला। और बाकी एक मंथ की परफॉर्मेंस को भी देखो तो नेट आपको दो से लेकर ढाई परसेंट की तेजी देखने को मिलेगा। बट जो मोमेंटम स्टॉक में बना था वो मोमेंटम इस गिरावट के बाद थोड़ा बहुत हमें खराब होते देखने को मिला। बट अच्छी बात है कि शायद से ये जो गिरावट स्टॉक में हुआ शायद से इस हफ्ते या फिर कल के दिन ही आपको इतने गिरावट के बाद स्टॉक में एक अच्छे खासे रिकवरी भी देखने को मिल सकता है। और उसके पीछे का रीज़न है कि कंपनी में एक बहुत ही शानदार पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आया। और अगर हम उस न्यूज़ की बात तो आप देख सकते हो कि वरुण बेवरेज दोस्तों एक्सपांड करते हुए देखने को मिला अपनी कैपेसिटी को फॉर जूसेस डेयरी बेवरेज में। तो ऑब्वियसली ये हमें पता ही है और ये हर बार ये कंपनी कर देगी, क्योंकि जब भी समर के सीजन आता है तो वो अपने कैपेसिटी को हमें इंक्रीज़ करते हुए देखने को मिल जाता है। तो ये जो न्यूज़ है ऑब्वियसली थम्स अप देने वाली न्यूज़ है। और आपको वैसे ही पता है जो वरुण बेवरेज लिमिटेड जो स्टॉक लगातार अच्छे प्रॉफिट देने वाले स्टॉक होता है और कभी-कभी अगर गिरावट आता भी है तो ज़्यादा टाइम वो स्टॉक नीचे रहता नहीं है, तुरंत ही स्टॉक में कमबैक आ जाते हैं। आप इसके एक एक साल की परफॉर्मेंस को भी देख सकते हो कि स्टॉक गिरता जरूर है, ऐसा नहीं कि गिरावट नहीं होता है, मौका देता है, बट वो मौका आपको समझ में आना चाहिए कि स्टॉक का नेचर क्या है, स्टॉक की साइज क्या है, कंपनी किस स्टॉक किस प्रकार से चलते हैं, ये डेटा आपको पता होना चाहिए। अगर पता होगा तो हर बार आपको मौका देता है, हर स्टॉक देता है, बस उसको मौके को आपको आइडेंटिफाई करके आपको उसमें इन्वेस्ट करना चाहिए, मतलब उस मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए। तो जब भी गिरता है तुरंत ही कमबैक आ जाता है। तो माइट भी ये जो स्टॉक आठ नौ परसेंट गिरा है और ये जो न्यूज़ है ऑब्वियसली थम्सअप वाली न्यूज़ है, तो शायद से स्टॉक में एक अच्छे खासे कल के दिन शायद से थोड़ा बहुत आपको रिकवरी भी देखने को मिल सकता है। अगर रिकवरी नहीं भी आती इसका अर्थ ये नहीं कि ये न्यूज़ खराब है, न्यूज़ तो लॉन्ग टाइम के लिए अच्छी न्यूज़ है। और वैसे भी देखा जाए स्टॉक ने बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दिखा है, पाँच पाँच साल में हज़ार हज़ार परसेंट की रिटर्न, जब से लिस्टिंग हुआ दो हज़ार परसेंट, सोलह में लिस्टिंग हुआ हार्डली छः सात सालों में, तो बहुत ही कमाल के परफॉर्मेंस दिखा है। और एक टाइम पे ये कंपनी दोस्तों बहुत छोटी कंपनी थी और आज ये दो लाख करोड़ के बहुत बड़े ब्लू चिप कंपनी है। तो अगर कोई ये सोच रहा है कि अभी आपको ये स्टॉक तीस परसेंट चालीस परसेंट डिस्काउंट देगा, वो दे सकता है, देने के लिए दे सकता है, बट उस प्रकार की नेगेटिव न्यूज़ होना चाहिए, उस प्रकार का माहौल होना चाहिए तभी, अदरवाइज ये स्टॉक आपको दस परसेंट बारह तेरह इसी प्रकार की करेक्शन दिखाएगा। उसके बाद अगर आप बाय नहीं करोगे तो बड़े इन्वेस्टर बाय कर लेगा, क्योंकि पता है इनके जो परफॉर्मेंस रहता है बहुत ही कंसिस्टेंसी रहता है। तो कभी मौका बनता है, कभी फिर से गिरावट मिलता है, हाल ही में दिया भी था, तो ज़रूर उसमें एंट्री लेने के बारे में विचार कर सकते हो अगर आपको ये कंपनी अच्छी लगती है तो।
और अगर आपके पास ऑलरेडी है तब तो आप बहुत लंबी अवधि में बने रह सकते हो, क्योंकि उसके पीछे का मैंने एक लॉजिक कहा था। अभी तक की मैं बात करूँ, अभी तक के परफॉर्मेंस के हिसाब से ये बहुत ही कंसिस्टेंसी वाली ये कंपनी है। मतलब बाकी स्टॉक भी पाँच साल में हज़ार परसेंट, दो हज़ार परसेंट भी रिटर्न बना कर देता है। जब उसमें गिरावट आता है तो बहुत बड़े गिरावट आते हैं, बट ये स्टॉक आपके पोर्टफोलियो को बैलेंस बना कर रखता है। कोविड के टाइम भी ये स्टॉक सिर्फ कोविड में मैक्सिमम गिरा था, उसके बाद बाजार कितनी बार गिरा, बट इन स्टॉक में कंसिस्टेंसी देख सकते हो, तो आपके पोर्टफोलियो को ये बैलेंस बना के रख सकता है। तो अगर आप चाहो, अगर आपके पास नहीं है और आप कोई कंसिस्टेंसी स्टॉक के बारे में ढूंढ रहे हो, तो अभी तक की बात करें तो ये बहुत ही कंसिस्टेंसी परफॉर्मेंस दे रहा है। आपके जो पोर्टफोलियो है उसको थोड़ा बहुत ये बैलेंस बना के रखेगा। और आज अभी जाके तो ये कंपनी बहुत बड़ी कंपनी बन चुकी है। इसके बाद तो इसकी जो ग्रोथ रहने वाले और भी थोड़ा स्मूथली रहने वाले। तो अगर आप चाहो, अगर आपके पास नहीं है तो चाहो तो इसके बारे में कंसिडर करके चल सकते हो। और इसका एक नेचर भी पता है, जब जब सोलह सौ के लेवल को ये ब्रेक करता है उसके आसपास जाता है तो कंपनी के मैनेजमेंट कुछ ना कुछ कॉपरेशन दे देता है। तो क्या इस बार भी देगा, तो वो भी हमारे फोकस में रहने वाले। बट अगर स्टॉक ऐसा ही करता रहा कंपनी तो आज नहीं तो कल, चलो सोलह सौ पे नहीं दे तो जब ये दो हज़ार को ब्रेक करेगा तब कुछ ना कुछ तो मैनेजमेंट दे ही सकता है। बट हमारा फोकस रिटर्न के ऊपर होना चाहिए, जो कि ये कंपनी कमाल के दे रहा है। अगर आपके पास है तो और भी लंबी अवधि के बारे में विचार कर सकते हो, और आपके पास है नहीं तो भी नोट करके रखो, जब भी आपको दस बारह पंद्रह परसेंट की डिस्काउंट मिले तो आप चाहो तो आप अपना एक स्टॉक में से आप अपना इन्वेस्टमेंट की जर्नी उन स्टॉक में शुरुआत करके चल सकते हो। देन दूसरा स्टॉक की बात करें तो वही एंजल वन लिमिटेड, ये तो फोकस में रहने वाला है, क्योंकि जिस प्रकार की इसमें मोमेंटम बना हुआ है, मतलब अगर आप थर्सडे के दिन भी देखोगे, हाँ ज़्यादा गिरावट तो नहीं है बट फिर भी एक परसेंट, और एक, एक परसेंट की भी हम ज़्यादा ही गिरावट कंसिडर करेंगे, क्योंकि जिस प्रकार के स्टॉक गिरावट दिखा रहे हैं, पाँच दिन में देखोगे साढ़े चार परसेंट, एक मंथ की बात करें फोर्टीन से लेकर फिफ्टीन परसेंट, फर्स्ट जनवरी से ट्वेंटी थ्री से लेकर ट्वेंटी फोर परसेंट, और टॉप से देखोगे तो थर्टी परसेंट के ऊपर, तो एक तरफा थर्टी परसेंट गिरावट दिखा है। उसके बाद भी अगर स्टॉक एक ही दिन में एक दो परसेंट की गिरावट दिखाता है तो हम तो उसे एक अच्छे या फिर बड़े गिरा-, गिरावट के हिसाब से कंसिडर करके चलेंगे। तो स्टॉक की बात करें, ये स्टॉक क्यों फोकस में रहने वाला है कि भाई परफॉर्मेंस, ये जिस प्रकार के मोमेंटम बना है, और फ्राइडे के दिन भी इसने अपना एक लो ही अचीव किया था, और जो सत्ताईस सौ पचास के इंपॉर्टेंट लेवल था उसने उसको भी ब्रेक कर दिया। तो क्या आप ये स्टॉक में कि और भी फर्दर करेक्शन आएगा? तो अगर हम टेक्निकली बात करें तो प्रेशर तो बना हुआ है बट थर्टी परसेंट स्टॉक गिरा, क्या पता ये जो सत्ताईस सौ पचास के लेवल को ब्रेक किया है कल फिर से अचीव कर ले, उसके बाद एक अच्छे मूवमेंट दिखाए, तो ये भी देखना इंपॉर्टेंट रहेगा। और अगर यहाँ से ब्रेकडाउन आ भी जाता है, क्योंकि बाजार भी हो सकता है गिरावट दिखाए, और अगर बाजार में प्रेशर बना रहेगा शायद से और भी हावी हो जाएगा उससे टेक्निकल, टेक्निकल वालों के लिए कि स्टॉक में और भी चलो, और भी चलो हैमर किया जाए और स्टॉक में और भी फर्दर टेन परसेंट करेक्शन आ सकता है। और अगर आ भी जाए, मैं बार बार बोल चुका हूँ, जो कोई भी स्टॉक अगर गिरता है बस उस गिरावट के पीछे का रीज़न पता होना चाहिए। और ये जो स्टॉक गिरा है इस लेवल पे, उसके पीछे का भाई एक, एक ही रीज़न है, जो कि नॉर्मल रीज़न है, जो कि इससे पहले हमने बहुत बार देखा है। और आज भी मैं आपको ये चीज़ें नोट, आप नोट करके रखना, आज भी ये चीज़ मैं आपको बोल रहा हूँ, जब कुछ टाइम बाद ये स्टॉक अपना चार हज़ार को ब्रेक करेगा, छः सात आठ हज़ार जाएगा, जो कि डेफिनेटली जाएगा। उसके बाद भी स्टॉक में कभी कभी ऐसे करेक्शन आएगा जैसे कैसे करेक्शन यहाँ पे आया, यहाँ पे और अभी यहाँ पे चल रहा है। तो आपने गलती से बाई किया होगा, अच्छी कंपनी है, इसको लॉस से मत निकालना। देखो कैपिटल आपके, अगर आपको लगता है भाई कंपनी में दम है ही नहीं तो आप थर्टी परसेंट लॉस में निकल सकते हो, बट ऐसे अगर हर कंपनी को लॉस में बेचते जाओगे तो फिर बाजार में पैसे कब कमाओगे। तो इसीलिए अच्छे मौका है, गलती से अपने सारे पैसे लगा दिया, जो कि मैं बार बार बोलता हूँ कौन से लेवल पे कितना बाय करना चाहिए, क्यों करना चाहिए, क्यों जाना चाहिए। देखो मैं रिकमेंडेशन नहीं देता, बट कुछ लॉजिक मैं आपके सामने जरूर शेयर करता हूँ। तो फिर भी अगर आपने बिना सोचे समझे बाय किया होगा फिर भी, तो आपका सिर्फ एक ही काम है कि आपको होल्ड करना पड़ेगा, इसके अलावा कोई भी चारा नहीं है दोस्तों, आपको होल्ड करना पड़ेगा। और जब जब स्टॉक ऐसे करेक्शन दिखाए तब तक रिकवर होने के लिए छः महीने लग सकता है, नौ मंथ भी लग सकता है, कभी कभी एक साल भी लग सकता है। तो अगर आप टाइम देने के लिए रेडी हो, एक दो बार अच्छे नंबर दिखा दे, या बाजार में ऐसा अगर माहौल बना रहा तो क्यू फोर के नंबर भी अच्छा हो सकता है, हर बार के मंथली डेटा भी अच्छा आएगा, तो स्टॉक में बहुत ही जल्दी रिकवरी देखने को मिल सकता है। कंपनी बिल्कुल भी खराब नहीं, अच्छी कंपनी, आप इसमें बिंदास होकर बने, एटलीस्ट ये लॉस में निकलने वाली कंपनी तो बिल्कुल भी नहीं है। तो है आपके पास, अगेन रिपीट कर रहा हूँ दोस्तों, कंपनी बिल्कुल भी खराब नहीं है, कंपनी लॉन्ग टाइम में और भी इस बहुत बड़ी कंपनी बनते हुए आपको देखने को मिल सकता है, बहुत पोटेंशियल इस कंपनी के अंदर, और किसी के पास है नहीं तो फिर से आपको कमाल के मौका दे रहा है। थर्टी परसेंट गिरावट दोस्तों बहुत बड़ी गिरावट होता है, तो अगर आप चाहते हैं एटलीस्ट एटलीस्ट दो स्टॉल में लगा सकते हो, क्योंकि गिरने के लिए स्टॉक और कितना गिरेगा, आप दस पंद्रह बीस परसेंट ही मान लो, तो और भी दो स्टॉल में आप छोड़ सकते हो। अगर आपको नहीं सेफली जाना है तो एक स्टॉल में तो एटलीस्ट लगा ही सकते हो, अगर आपको ये कंपनी अच्छी लगती तो। ब्रोकिंग इंडस्ट्री में जाना ही है तो हमारे इंडियन स्टॉक मार्केट के ऊपर अगर आपको ट्रस्ट है कि नहीं मार्केट तो भाई आने वाले पाँच साल दस साल में ऊपर ही जाने वाले हैं, निफ्टी तो पाँच साल बाद चालीस हज़ार के ऊपर ही रहने वाले हैं, जो कि डेफिनेटली रहने वाले हैं। तो मार्केट से जुड़ा जो भी कंपनी है वो कमाल की करेंगे। तो भाई पहले मार्केट में अगर एंटर करना है तो आपको क्या चाहिए, एक डीमेट अकाउंट चाहिए। तो डीमेट अकाउंट देखा जाए तो कौन सी डीमेट अकाउंट अच्छे कर रहे हैं, तो ब्रोकिंग, डिस्काउंट ब्रोकिंग वाले, तो डिस्काउंट ब्रोकिंग वाले में तो उसमें भी कौन सी कौन सी कंपनी, कौन सी ब्रोकिंग वाली कंपनी शानदार परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो भाई ग्रो और ज़ेरोधा और Angel one. तो ग्रो और ज़ेरोधा तो बाजार में लिस्टेड है नहीं, तो लिस्टिंग के हिसाब से कौन है, तो Angel one लिमिटेड, जो कि जब से लिस्टिंग हुआ तीन साढ़े तीन साल में कमाल की ग्रोथ दिखा है, कमाल के। तो आपके पास एक ही चॉइस है, एक मोनोपोली भी इंजॉय करता है ब्रोकिंग, डिस्काउंट ब्रोकिंग के हिसाब से, तो आपको बहुत अच्छे मौका दे रहा है दोस्तों। अगर आप चाहो तो मौके का फ़ायदा उठा सकते हो, वो आपके ऊपर है। बट इतना ज़रूर कहना चाहूँगा कंपनी बहुत सॉलिड है, फ्यूचर में और भी बहुत बड़ी कंपनी बनने की ये दमखम रखता है। हो सकता है ये स्टॉक गिर भी जाए, बट एटलीस्ट पैनिक मत करना, क्योंकि इससे बड़े बड़े करेक्शन हमने इससे पहले भी देखा था। जिन्होंने पैनिक कर लिया वो भाई लॉस में निकल चुके हैं, और जब स्टॉक रॉकेट बना यहाँ से दो दो तीन दिन गुना स्टॉक भाग चुके हैं, वो फिर रेगुलेट कर रहे हैं। तो आपको ऐसे कैटेगरी में नहीं आने, अच्छी कंपनी है, आप इसमें लॉस में भी बने रह सकते हो। और खास करके उनके लिए अच्छी बात है कि भाई आपको बहुत बड़े मौका दे रहे हैं, तीस तीस परसेंट, और अगर और दस परसेंट गिर जाए तो और आपके लिए अच्छे मौका है, क्योंकि ये कोई कंपनी खत्म नहीं हुआ, ये बस एक नॉर्मल गिरावट है, जो गिरावट हमने इससे पहले मल्टीप्लाई टाइम देखा। अच्छी कंपनी, आप इसमें बिंदास होकर बने रह सकते हो।
अगला स्टॉक की बात करें दोस्तों तो bse लिमिटेड के बारे में। सो bse लिमिटेड की बात करें तो ये भी स्टॉक कल के दिन फोकस बना कर रखना, क्योंकि ये भी थर्सडे के दिन ढाई परसेंट की गिरावट जरूर दिखाया था, बट एक इंपॉर्टेंट लेवल को भी इसने ब्रेक किया था। बाकी पाँच दिन से स्टॉक में प्रेशर बना हुआ है, पाँच सौ पाँच परसेंट गिरावट। एक मंथ में देखोगे सेम अप्स एंड डाउन है, बट नेट जो गिरावट है वो, वो पाँच परसेंट। एक्चुअल में जो गिरावट है वो बारह भी नहीं, रफली शायद से आपको तेरह चौदह परसेंट देखने को मिल जाएगा। तो क्या एंट्री लेना चाहिए, क्योंकि एक तो गिरावट में भी है, दूसरा एक तेजी के बाद एक कंसोलिडेशन में, और जब कोई स्टॉक तेजी के बाद या गिरावट के बाद कंसोलिडेशन में रहता है तब एंट्री लेना सही रहता है। और जैसे मैंने कहा हर स्टॉक और इन स्टॉक में बहुत डिफरेंट है, यानी कि अगर हम कंपनी की बात करें तो ये मार्केट से जुड़ा हुआ कंपनी है, मार्केट अच्छा कर रहा है तो ये स्टॉक आज कंसोलिडेशन में है। यही मार्केट अगर गिर जाए दो हज़ार तीन हज़ार पॉइंट तो ये स्टॉक भी आपको पता भी नहीं चलेगा कि दो हज़ार को कब कब वो कितनी ईजिली ब्रेक कर देगा। तो मार्केट को देख के, बिजनेस को देख के आपको उन स्टॉक में जाना होता है। फिर भी अगर किसी को जाना ही है तो उनके लिए पहले मैं बोल चुका हूँ कि अगर इसने मान लो कल के दिन या इस हफ्ते आ, इस लेवल को ब्रेक तो किया, अब फिर गिरावट दिखाते हैं, क्योंकि जब जब ब्रेक करता है स्टॉक में और भी सौ डेढ़ सौ पॉइंट की गिरावट आता है। मान लो दो हज़ार पचास के आसपास स्टॉक आ जाता है तो बीस परसेंट गिरावट कंप्लीट हो जाएगा, उससे ज़्यादा ही होगा। तब चाहो तो लॉन्ग टाइम के लिए एकदम एक स्टॉल में से आप अपना शुरुआत करें, सिर्फ एक स्टॉल में से, क्योंकि स्टॉक और भी गिर सकता है। तो अगर इतना गिरावट हो जाता है, इस लेवल तक आ जाता है, तो आप चाहो तो एक स्टॉल में से आप अपना इन्वेस्टमेंट की जर्नी इन स्टॉक में शुरुआत करके चल सकते हो। और ये चीज़ें मैं आपको इसलिए बोलता हूँ क्योंकि ये जो कंपनी एकदम मार्केट से जुड़ा हुआ डिट्टो, मार्केट टॉप पे तो स्टॉक भी टॉप पे। अगर यही बाजार गिरेगा उसके बाद दो साल चलेंगे नहीं बाजार, जो कि इससे पहले हमने दो हज़ार इक्कीस बाईस में देखा था। उसके बाद स्टॉक, ये भी स्टॉक इसी प्रकार की गिरावट दिखा सकता है जहाँ पे यहाँ पे दिखा था। तो इन रिस्की पॉइंट को भी नोट करके चलना है। ऐसे नहीं कि रैंडमली बाइक अरे सारे पैसे एक बार में लगा दो और स्टॉक आपके बाइंग लेवल से गिरेगा साठ साठ परसेंट, फिर ना एवरेज करने के आपका उस कैपिटल रहेगा ना उस स्टॉक को इतने लॉस में आप होल्ड कर पाओगे। तो इसलिए जाना है तो अगर इक्कीस सौ के आसपास आ जाए, दो हज़ार पचास के आसपास आ जाए, तो एक स्टॉल में लगा दो, बाकी तीन स्टॉल में छोड़ दो, ताकि आने वाले टाइम अगर बाजार ना भी चले, बाजार गिर भी जाए, तो उतने गिरावट में आपके पास एवरेज करने के लिए कैपिटल होना चाहिए। हमेशा लॉजिक के साथ और डिटेल में जाओगे तो हमेशा बहुत ही जल्दी आप अपना मार्केट से पैसा कमा पाओगे। तो इसलिए अगर आपको जाना है तो जैसे मैंने आपको लेवल भी बता दिया, और चाहो उसके बाद चाहो अगर इस लेवल पे इस हफ्ते मिले तो चाहो तो एक स्टॉल में से आप अपना शुरुआत करके चल सकते हो। और दोनों के दोनों कंपनी, angel one की भी बात करें और सी डी एस एल की बात करें और bse की बात करें, लॉन्ग टाइम ये तीनों कंपनी और भी कमाल की ग्रोथ दिखा सकते हैं। तो तीनों में से कोई भी कंपनी है आप चाहो तो और भी लंबी अवधि के बारे में विचार कर सकते हो।